नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का। दोस्तों Bihar daroga mains का देखा जाए तो Edu teria का जो सेट कराया जा रहा था इसमें आपका चौदह सेट ही कंप्लीट हो पाया था और इसमें कुछ सेट आपका बाकी रह गया था। तो आप सब लोग कमेंट आ रहा है कि सर Edu teria को सबसे पहले कंप्लीट करा दीजिए। तो ये आपका मेंस का प्रैक्टिस सेट है जो कि आपका वॉल्यूम टू है और इसमें आपका देखा जाए तो आपका ट्वेंटी सेट दिया गया है। आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे आज का जो वीडियो होने वाला है ये आपका सेट नंबर पंद्रह है। अगर आप इसका Pdf Download करना चाहते हैं पूरा बुक का Pdf, तो Pdf का जो लिंक है आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां से जाकर के Pdf Download करके आराम से रिवीजन करते रहिए। इसमें जो क्वेश्चन का लेवल दिया गया है पूरा Bihar daroga mains के हिसाब से बहुत ही अच्छा खासा क्वेश्चन का लेवल है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। आज का पहला प्रश्न क्या है देख लेते हैं। चलिए आज का पहला प्रश्न है कि ऑस्ट्रेलिया का मार्लिन क्षेत्र प्रसिद्ध है किसके लिए? ऑस्ट्रेलिया का मार्लिन क्षेत्र जो है ये आपका किसके लिए प्रसिद्ध है? तो इसका सही आंसर क्या होगा? तो आप सब लोग याद रखिएगा, इसका करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन सी, यानी हीरे के खनन के लिए आपका ये प्रसिद्ध माना जाता है। भारत में पन्ना क्षेत्र हीरे के खनन के लिए प्रसिद्ध है। तो इस प्रकार से आपका जो सी है यही आपका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टू, बोला गया है कि इसमें आपका कौन सा उपयुक्त में से कथन जो है सही है, तो पढ़िए फिर आंसर कीजिएगा। तो देखा जाए तो आपका ऑप्शन जो बी है केवल दो ही सही है, यानी प्रथम पंचवर्षीय योजना में कृषि को उच्च प्राथमिकता दिया गया था जो कि सही है। याद रखिएगा प्रथम पंचवर्षीय योजना जो है आपका उन्नीस सौ इक्यावन से लेकर के छप्पन के बीच में चलाया गया था और ये आपका हेराल्ड डोमर मॉडल पर आधारित है। इस योजना में कृषि को उच्च प्राथमिकता दी गई थी, तो आप इस पॉइंट को भी अच्छे से याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन के दृश्य मदों के आयात निर्यात का अंतर कहलाता है क्या? तो ये आपका अंतर कहलाता है, याद रखिएगा, व्यापार संतुलन। व्यापार संतुलन यानी ऑप्शन जो ए है यही आपका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर, बोला गया कि भारतीय लघु उद्योग विकास बैंक का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? चलिए बताइएगा, यह आपका देखा जाए तो कहाँ पर स्थित है? तो इसका आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन डी, लखनऊ में स्थित है। कहाँ पर? लखनऊ, यानी जो डी है यही आपका सही आंसर हो जाएगा। और अगर इसका मुख्यालय देखा जाए तो इसका मुख्यालय आपका कहाँ पे है? लखनऊ, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फाइव कि निम्न में से कौन सा कथन सही है? कौन सा कथन है जो आपका इसका सही है? तो देखा जाए तो आपका ना तो एक सही है और ना ही दो। याद रखिएगा कि भारतीय रिजर्व बैंक का राष्ट्रीयकरण जो है आपका एक जनवरी उन्नीस सौ उनचास में हुआ था, ना कि पचास में, ठीक है। और भारतीय रिजर्व बैंक का लेखा वर्ष जो होता है ये आपका अप्रैल मार्च नहीं होता है, ये आपका जुलाई जून होता है। कौन सा? जुलाई जून होता है, आप इसको दोनों याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि थोक मूल्य सूचकांक का वर्तमान आधार वर्ष क्या है? वर्तमान आधार वर्ष क्या है? तो इसका सही आंसर आपका हो जाएगा दो हज़ार ग्यारह बारह, दो हज़ार ग्यारह बारह यानी ऑप्शन बी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे क्वेश्चन नंबर सेवन, बोला गया कि श्रम बल में जनसंख्या के किस आयु वर्ग के लोगों को शामिल किया जाता है?
शामिल किया जाता है? तो आप सभी लोग याद रखिएगा पंद्रह से लेकर के उनसठ वर्ष, यानी ऑप्शन जो बी है यही आपका सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जल प्रदूषण निवारक जल प्रदूषण निवारण एवं नियंत्रण अधिनियम कब पारित किया गया था? कब यह आपका पारित किया गया था? तो इसका आंसर आपका हो जाएगा उन्नीस सौ चौहत्तर में। उन्नीस सौ चौहत्तर यानी बी है आपका सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि करेवा मिट्टी किस प्रक्रिया द्वारा बनती है? करेवा जो मिट्टी है किस प्रक्रिया के द्वारा ये आपका बनाई जाती है? तो इसका आंसर आपका हो जाएगा क्वेश्चन नंबर नाइन का ऑप्शन सी, नदी निक्षेप। नदी निक्षेप यानी जो सी है यही आपका सही आंसर हो जाएगा। आप इसको अच्छे से याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर टेन देख लेते हैं। बोला गया कि बिहार की किस नदी का उद्गम जो आपका होता है स्थल मध्य प्रदेश के पठारी भाग में स्थित है? बिहार के किस नदी का उद्गम स्थल मध्य प्रदेश के पठारी भाग में स्थित है? तो इसका आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन डी, सोन। सोन आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा। अगर हम बात करें करमनासा के बारे में तो विंध्याचल पहाड़ी से है, और अजय की अगर हम बात करें तो ये आपका हो जाएगा चकाई ब्लॉक जमुई, और बात करेंगे ब्यूल, ब्यूल आपका हो जाएगा गिरिडीह झारखंड। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत के राज्यों में क्षेत्रफल की दृष्टि से बिहार का स्थान क्या है? तो बिहार का स्थान आप सभी लोग जानते ही होंगे कि क्षेत्रफल की अगर हम बात करें तो ये आपका हो जाएगा बारहवां स्थान हो जाता है। सी आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा। जम्मू एवं कश्मीर के विभाजन से पूर्व क्षेत्रफल की दृष्टि से बिहार का स्थान तेरहवां था। विभाजन के बाद अगर हम बात करें तो ये आपका बारहवां हो गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि नागोया प्रोटोकॉल कब से प्रभावी हुआ है? नागोया प्रोटोकॉल तो ये आपका हुआ है 2014 से, यानी ऑप्शन जो बी है यही आपका सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की गोंडवाना क्रम की चट्टानों का निर्माण किन दो कालों के मध्य हुआ है? किन दो कालों के मध्य हुआ है? तो इसका सही आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन सी, यानी कार्बोनिफेरस से जुरेफि-, जुरेसिक काल, यानी जो सी है यही आपका सही आंसर हो जाएगा। चलिए आगे देखते हैं अगला प्रश्न क्या है। अगला प्रश्न है कि हाल, हाल के समय में चर्चित रहा रीयू-, री यूनियन द्वीप किस महासागर में है? रीयूनियन द्वीप जो है आपका कौन से महासागर में है? तो आप सभी लोग याद रखिएगा ये आपका हिंद महासागर हो जाएगा। ऑप्शन जो डी है सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन के बिहार में जल हरियाली मिशन के प्रोत्साहन के लिए किस तिथि को मानव श्रृंखला बनाया गया है? मानव श्रृंखला बनाया गया है तो इसका आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन सी 19 जनवरी को। याद रखिएगा 19 जनवरी 2020 को बाल विवाह दहेज प्रथा के विरुद्ध नशा मुक्ति तथा जल जीवन हरियाली के लिए मानव श्रृंखला बनाया गया था। वर्ष 17 में 21 जनवरी को सिर्फ नशा मुक्ति के खिलाफ मानव श्रृंखला एवं 18 में 21 जनवरी को बाल विवाह और दहेज तथा निषेध दोनों के लिए मानव श्रृंखला आयोजित किया गया था। तो अच्छे से याद रखिएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन कि राष्ट्रीय जलमार्ग संख्या एक किस नदी से होकर नहीं गुजरती है? कौन सी नदी से होकर के नहीं गुजरती है? तो आप सब लोग याद रखिएगा यमुना नदी, यमुना यानी ऑप्शन ए। देखिए राष्ट्रीय जलमार्ग संख्या एक इलाहाबाद से हल्दिया के बीच गंगा, हुगली एवं भागीरथी नदियों से होकर के गुजरती है, यह यमुना से होकर के नहीं गुजरती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सी गर्म एवं शुष्क स्थानीय हवाएं हैं? शुष्क स्थानीय हवाएं हैं, तो इसका आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। आपका Zonda Argentina, Chinook USA, Canada और संता अन्ना आपका कैलिफोर्निया हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन कि भारत में विश्व की मैंग्रोव वनस्पति का लगभग कितना अंश है? कितना अंश है? तो इसका आंसर आपका हो जाएगा तीन प्रतिशत, यानी तीन परसेंट हो जाएगा। ए आपका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर उन्नीस, बोला गया है कि स्कैंडिनेवियन, स्कैंडिनेवियन देश के समूह में सम्मिलित नहीं है, सम्मिलित नहीं है, तो आप सब लोग याद रखिएगा इसका आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन डी फ्रांस, फ्रांस यानी डी सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन सी नस्ल भैंस की है? इनमें से पूछा गया है कि कौन सी नस्ल है जो कि आपका यहाँ पे भैंस की है। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी की अगर हम बात करें तो ये आपका हो जाएगा ऑप्शन ए, यानी एक और दो आपका सुरती हो जाएगा और आपका जाफराबादी हो जाएगा। देखिए जाफराबादी, सुरती ये सब भैंस की नस्ल है, बल्कि आपका जो आगे दिया गया है आपका ये मेवाती, ये मेवाती जो है ये आपका ये गाय का नस्ल है। राष्ट्रीय वन नीति के अनुसार पारिस्थितिकीय संतुलन के लिए न्यूनतम वनाच्छादन जो आपका वनाच्छादन होता है ये आपका कितना भाग देना चाहिए, होना चाहिए? तो इसका सही आंसर आपका हो जाएगा वनाच्छादन, तो ऑप्शन बी कुल भूमि का एक बटा तीन भाग, कुल भूमि का एक बटा तीन भाग। नेक्स्ट क्वेश्चन की उपयुक्त विकल्पों में से कौन सही सुमेलित नहीं है? कौन सही सुमेलित नहीं है? तो इसका आंसर आपका हो जाएगा, देखा जाए तो गलत पूछा गया है तो पहले देख लेते हैं। पूना सार्वजनिक सभा जो है अठारह सौ सड़सठ सही है, सत्यशोधक समाज की जो है ये आपका अठारह सौ तिहत्तर, तत्वबोधिनी जो आपका सभा है ये आपका अठारह सौ उनतालीस, लेकिन जो आपका यहाँ पे दिया गया है बेलूर मठ यह आपका अठारह सौ पचासी नहीं, यह आपका अठारह सौ सतासी में होना चाहिए था और ये स्वामी विवेकानंद के द्वारा किया गया था, तो आप इसको अच्छे से याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन कि जैन साहित्य का संकल्प किस भाषा एवं लिपि में है? जैन साहित्य का संकल्प जो है किस भाषा एवं लिपि में है? तो ये आपका हो जाएगा प्राकृत एवं अर्धमागधी, यानी ऑप्शन जो बी है यही आपका सही हो जाएगा। प्रसिद्ध दार्शनिक नागार्जुन निम्न में से किसके दरबारी थे? किसके दरबारी थे? तो आप सभी लोग याद रखिएगा ऑप्शन डी हो जाएगा कनिष्क, कनिष्क यानी जो डी है यही आपका सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि उन्नीस सौ उनतीस में किनके बिहार में, माफ कीजिएगा फिर से पढ़ लेते हैं।
1938 में किसने बिहार में मोमिन कांग्रेस की स्थापना की थी? मोमिन कांग्रेस की स्थापना किया था तो ये आपका किया गया था अब्दुल क्यूम अंसारी। अब्दुल क्यूम अंसारी यानी ऑप्शन जो सी है यही आपका सही हो जाएगा। मिताक्षरा किस विषय पर आधारित है? मिताक्षरा जो है आपका कौन से विषय पर आधारित है? तो ये आपका हो जाएगा हिंदू विधि संहिता, हिंदू विधि संहिता। अलाई दरवाजा निम्न में से किसका मुख्य द्वार है? तो आप सब लोग याद रखिएगा कुव्वत उल इस्लाम मस्जिद, कुव्वत उल इस्लाम मस्जिद यानी ऑप्शन जो डी है यही आपका सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सुमेलित नहीं है, यानी कौन सा गलत है? तो आपका फिरदौसी सिलसिला शेख बहाउद्दीन सही है, सनक संप्रदाय निम्बाकार जो आपका निम्बार्काचार्य सही है, बाउल जो आपका बाउल संप्रदाय है दादू दयालिया आपका गलत है। देखिए इसमें बाउल संप्रदाय के संत चंडीदास थे। कौन थे? चंडीदास। बाकी आपका जो आपका ब्रह्मंस संप्रदाय है ये आपका माधवाचार्य सही दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर उनतीस, प्रसिद्ध यात्री नूनिज जिसने जिसने अच्युत राय के शासनकाल में विजयनगर साम्राज्य की यात्रा की, वह किस देश से संबंधित था? वह कौन से देश से संबंधित था? तो आप सब लोग याद रखिएगा पुर्तगाल से संबंधित था। सी सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन कि जलियांवाला बाग हत्याकांड की जांच के लिए कांग्रेस ने हकी यानी तहकीकात कमेटी का गठन किया, इस कमेटी के अध्यक्ष कौन थे? यानी वेरी इंपॉर्टेंट आपके लिए बन जाता है कि जो उस टाइम कमेटी बैठाया गया था तो उस टाइम अध्यक्ष कौन था? तो अध्यक्ष था आपका मदन मोहन मालवीय। मदन मोहन मालवीय थे। ऑप्शन आपका यहाँ पे सी सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन सुमेलित नहीं है, यानी कौन आपका इसमें गलत है? तो देख लेते हैं। कलिंजर युद्ध आपका पंद्रह सौ पचासी, पंद्रह सौ पैंतालीस सही है, पुरंदर का युद्ध आपका सोलह सौ पैंसठ सही है, और आपका सकरखेड़ा का युद्ध आपका सत्रह सौ चौबीस सही है, लेकिन आपका पोर्टोनोवा का युद्ध जो है सत्रह सौ पचासी ये आपका गलत है। सत्रह सौ पचासी नहीं सत्रह सौ इक्यासी आपका होना चाहिए, जो कि अंग्रेजों व हैदर अली के बीच में पोर्टोनोवा का युद्ध लड़ा गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन की सूरत की संधि किसके बीच हुई थी? सूरत की जो संधि है ये आपका रघुनाथ राव व ईस्ट इंडिया कंपनी के बीच में हुआ था और ये आपका सत्रह सौ पचहत्तर में हुआ था। कब हुआ था? सत्रह सौ पचहत्तर में। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारतीय श्रमिक परिसंघ के संस्थापक कौन थे? तो इसका आंसर आपका हो जाएगा option B M N Roy. M N Roy यानी ऑप्शन जो बी है यही आपका सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कांग्रेस की पूर्ववर्ती संस्थाओं में शामिल ब्रिटिश इंडिया एसोसिएशन कब स्थापित किया गया था? कब स्थापित किया गया था? तो आप सभी लोग याद रखिएगा अठारह सौ इक्यावन में किया गया था। बी आपका यहाँ पे सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत का एकमात्र गवर्नर जनरल जिसका समाधि स्थल भारत में स्थित है, जिसका समाधि स्थल भारत में स्थित है, तो ये आपका हो जाएगा लॉर्ड कार्नवालिस। लॉर्ड कार्नवालिस यानी ऑप्शन बी।
नेक्स्ट क्वेश्चन की प्राचीन स्मारक संरक्षण कानून किस गवर्नर जनरल के काल में आया? कौन से गवर्नर जनरल के काल में आया है? तो इसका आंसर क्या होगा? थर्टी सिक्स की अगर हम बात करें तो आपका हो जाएगा लॉर्ड कर्जन। लॉर्ड कर्जन यानी ऑप्शन जो सी है यही आपका सही हो जाएगा। और लॉर्ड कर्जन के शासनकाल में 1904 में प्राचीन स्मारक संरक्षण कानून पारित हुआ था। कब हुआ था? 1904 में किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन थर्टी सेवन देख लेते हैं। इसमें आपका बोला गया है कि निम्नलिखित में से काल क्रमानुसार कौन से सही है? तो देखा जाए तो आपका ऑप्शन बी हो जाएगा गांधी इरविन समझौता, और ये आपका हुआ था गांधी इरविन समझौता पाँच मार्च उन्नीस सौ इकतीस को। द्वितीय गोल मेज सम्मेलन आपका हुआ था सात सितंबर उन्नीस सौ इकतीस को। पुनः समझौता जो हुआ था ये आपका देखा जाए तो छब्बीस सितंबर उन्नीस सौ बत्तीस को हुआ था, और आपका तृतीय यानी तीसरा गोल मेज सम्मेलन जो है आपका सत्रह नवंबर उन्नीस सौ बत्तीस को हुआ था। तो डेट भी आपको याद रखना जरूरी हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन कि दिल्ली षड्यंत्र से संबंधित मामले में किसे फांसी नहीं मिला है? तो ऑप्शन के हिसाब से आपने आंसर कर ही दिया होगा, जो कि आपका उत्तर हो जाएगा रास बिहारी बोस। रास बिहारी बोस के द्वारा दिल्ली के षड्यंत्र के अंतर्गत लॉर्ड हार्डिंग द्वितीय पर बम फेंका गया, परंतु वह फांसी से बच गए। अन्य तीनों को फांसी यहाँ पे दे दिया गया, जैसे मास्टर अमीचंद हो जाएगा, अवध बिहारी लाल हो जाएगा, बाल मुकुंदन हो जाएगा। तो इस प्रकार से आप याद रख सकते हैं। कुशल ग्रामीण प्रशासन के लिए प्रसिद्ध राजवंश कौन था? तो प्रसिद्ध राजवंश आप सब लोग याद रखिएगा चोल था, जो कि ऑप्शन जो बी है यही आपका सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर्टी। बोला गया है कि निम्न में से किसके द्वारा अठारह सौ सत्तावन ईस्वी के क्रांति में फैजाबाद का नेतृत्व किया गया था? फैजाबाद का नेतृत्व किया गया था तो ये आपका हो जाएगा ऑप्शन डी अहमदुल्ला। अहमदुल्ला यानी जो डी है यही आपका सही आंसर हो जाएगा, और इसको अच्छे से याद भी रखिएगा। किस कांग्रेस अधिवेशन में राष्ट्रीय नियोजन समिति का गठन किया गया? तो ये आपका किया गया था हरिपुरा अधिवेशन, जो कि उन्नीस सौ अड़तीस में किया गया था। तो इसके अध्यक्षता कौन किए थे? तो सुभाष चंद्र बोस के द्वारा ये किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस वाद में उच्चतम न्यायालय ने यह यह व्यवस्था दी कि प्रस्तावना संविधान का एक भाग है? प्रस्तावना संविधान का एक भाग है, तो इसका आंसर आपका हो जाएगा, ये आपका देखा जाए तो केशवानंद भारती वाद में उन्नीस सौ तिहत्तर में कहा गया था, और ये आपका हो जाएगा ऑप्शन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन की निजता के अधिकार को संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत मौलिक अधिकार के रूप में स्वीकार किया गया है? तो ये आपका किया गया है आर्टिकल 21, यानी ऑप्शन जो डी है यही आपका सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 44 देख लेते हैं। इसमें आपका क्या बोल रहा है? बोल रहा है कि निम्न में से किस विधेयक को संसद में प्रस्तुत करने के पहले राष्ट्रपति की पूर्वानुमति जो आपका होता है ये आपका आवश्यक होती है। तो इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर देखा जाए तो इसका आंसर आपका हो जाएगा उपरोक्त सभी। पढ़ लेते हैं इसको अच्छे से। बोला गया है कि धन विधेयक हो जाएगा, किसी नए राज्य का निर्माण या वर्तमान राज्य के क्षेत्र सीमा या नाम परिवर्तन वाले विधेयक, उसके बाद भूमि अधिग्रहण से संबंधित विधेयक, कराधान से संबंधित विधेयक जिससे राज्य का हित प्रभावित होता हो, यानी चारों आपका यहाँ पे सही है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारतीय संविधान के अंतर्गत कल्याणकारी राज्य की अवधारणा निम्न में से किस अनुच्छेद में वर्णित है? कौन से अनुच्छेद में आपका यहाँ पे वर्णित किया गया है? तो आपका अनुच्छेद उनतालीस हो जाएगा। ऑप्शन जो सी है यही आपका सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 46, बोला गया कि आपातकाल के संबंध में निम्न कथनों में से कौन सा कथन सही है? कौन सा कथन है जो आपका यहाँ पे सही है? तो देखा जाए तो इसका उत्तर आपका डी हो जाएगा। राष्ट्रपति के द्वारा आपातकालीन की उद्घोषणा किसी भी समय एक दूसरी उद्घोषणा से समाप्त की जा सकती है, यानी ऑप्शन जो डी है यही आपका सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत के संचित निधि के भीतर खर्च पर, भारत के संचित निधि के भारित खर्च पर तो देखा जाए तो आपका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी, संसद बहस तो कर सकती है परंतु मतदान नहीं कर सकती है, तो ऑप्शन जो आपका डी है यही आपका सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि भारतीय संविधान में लिए गए स्रोतों में सही युग्म कौन सा है? यानी सही सही पूछा गया है तो आपका देखा जाए तो संविधान संशोधन अफ्रीका से लिया गया यानी दक्षिण अफ्रीका से, ऑस्ट्रेलिया आपका समवर्ती सूची, उसके बाद आपका जापान से देखा जाए तो विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया, तो आपका तीनों ही सही है, तो ऑप्शन आपका डी जो है सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन सा प्रस्ताव सरकार द्वारा प्रस्तुत किया जा सकता है? प्रस्तुत किया जा सकता है तो ये आपका हो जाएगा ऑप्शन बी, केवल विश्वास प्रस्ताव। ऑप्शन जो बी है यही आपका सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि लोक अदालतों की स्थापना पहली बार निम्नलिखित में से किस राज्य में हुई है? कौन से राज्य में हुआ है? तो आप सब लोग याद रखिएगा ये आपका गुजरात में हुआ है और ये आपका उन्नीस सौ बयासी में गुजरात में किया गया था। दो हज़ार दो में लोक अदालतों की स्थापना बना दिया गया था, तो ये आप याद रखिएगा बी उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन के बयालीसवें संविधान संशोधन द्वारा राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांतों की सूची में कितने सिद्धांत जोड़े गए हैं? कितने सिद्धांत जोड़े गए हैं? तो इसका आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन बी चार, चार यानी बी जो है आपका सही आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा संघ सूची का विषय नहीं है? संघ सूची का विषय नहीं है, तो चलिए देख लेते हैं इसका आंसर क्या होगा। तो ये आपका हो जाएगा ऑप्शन सी एक और दो, वन और शिक्षा। वन और शिक्षा ये आपका संघ सूची का विषय नहीं है। चलिए आगे देखते हैं। अगला प्रश्न है कि संपत्ति का अधिकार कैसा अधिकार है? तो आपको पता ही होगा संपत्ति का अधिकार एक प्रकार से आपका कानूनी अधिकार हो गया है और ये आपका संपत्ति का अधिकार को वर्ष उन्नीस सौ अठहत्तर में चौवालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा मौलिक अधिकार से विधिक कानून का विधि माफ कीजिएगा मौलिक अधिकार से विधिक यानी कानूनी अधिकार में परिवर्तन कर दिया गया है। अब ये कानूनी अधिकार हो गया है संपत्ति का अधिकार। अगला है कि मोनाजाइट किसका अयस्क है? मोनाजाइट जो है ये किसका अयस्क है? तो ये आपका थोरियम का हो जाएगा। ऑप्शन जो ए है यही आपका सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जीव द्रव्य में सर्वाधिक मात्रा में कौन सा तत्व पाया जाता है?
तो कौन सा तत्व पाया जाता है? तो ये आपका हो जाएगा ऑप्शन डी ऑक्सीजन। कोशिका के अंदर के संपूर्ण पदार्थ की जीव द्रव्य कहते हैं। जीवों में होने वाली समस्त जैविक क्रियाएं जीवद्रव्य में संपन्न होती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 56, डीएनए की रचना दो चेनों द्वारा होती है, ये दोनों चेनों निम्न में से किस बंध द्वारा जुड़ा रहता है? तो आप सभी लोग याद रखिएगा, ये आपका हो जाएगा ऑप्शन ए हाइड्रोजन, हाइड्रोजन यानी ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की मतदान के समय प्रयुक्त अमिट स्याही, जो आपका एक स्याही लगता है, एक इस पे आगे वाले जो होता है उंगली उस पर लगता है, पदार्थ बनी होती है किससे? तो आ, इसका सही आंसर आपका हो जाएगा silver nitrate, silver nitrate option B. Next question है कि निम्न में से कौन ग्रेमिनी कुल का पौधा है? ग्रेमिनी कुल का पौधा है, तो आप सब लोग याद रखिएगा ये आपका ये सभी हो जाएगा, यानी मक्का, गन्ना, बांस, बाजरा। तो इस प्रकार से आपका ऑप्शन डी ये सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्न में से किसकी उपस्थिति के कारण चाय का रंग एवं तीखा स्वाद होता है? तो ये आपका हो जाएगा option C tannin, tannin option C. निम्नलिखित में से कौन एक फिश मछली है? इनमें से पूछा गया है कौन सा एक जो है फिश मछली है, तो ये आपका हो जाएगा गिटार फिश, गिटार फिश यानी ऑप्शन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि दालों में पाई जाने वाली प्रोटीन, दालों में पाई जाने वाली प्रोटीन आपका यहाँ पे पूछा गया है, तो इसका आंसर आपका क्या होगा? इसका आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन ए यानी प्रोलेमिन्स, प्रोलेमिन्स हो जाएगा, ए आपका सही आंसर हो जाएगा। आगे देखेंगे अगला प्रश्न है कि निम्न में से कौन हिपेरिन नामक पदार्थ बनाता है? हिपेरिन नामक पदार्थ है जो कि आपका बनाता है, तो इसका आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन सी यकृत, यकृत यानी सी आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला है कि बुद्धिमत्ता, चेतना शक्ति एवं स्मरण शक्ति के केंद्र निम्न में से कौन है? तो इसका आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन बी सेरेब्रम, सेरेब्रम यानी जो आपका अग्र मस्तिष्क, मस्तिष्क का सबसे बड़ा अगला भाग है वही आपका होता है, तो आंसर आपका बी हो जाएगा। अगला है कि जठर रस का पीएच मान कितना होता है? जठर रस का पीएच मान की अगर हम बात करें तो ये आपका हो जाएगा ऑप्शन ए 1.5 यानी ए जो आपका यहाँ पे हो जाएगा। अगर हम बात करेंगे 6.8 तो ये आपका लार का होता है, और देखा जाए तो 7.7 जो होता है ये आपका पित्त का पीएच मान होता है, और करीबन 8 देखा जाए तो आपका साढ़े सात से लेकर के 8 के बीच में आपका अत्रीय रस का होता है, तो आप इस भी इसको याद रख सकते हैं। और 8.4 आपका देखा जाए तो समुद्री पानी का भी होता है। अगला टाइफाइड रोग शरीर के किस अंग को प्रभावित करता है? टाइफाइड जो रोग होता है इसका आंसर आप सब लोग याद रखिएगा ऑप्शन सी हो जाएगा आंत, यानी जो सी है यही आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि आवर्त सारणी में तत्वों का कौन सा समूह रेडियो सक्रिय समूह कहलाता है?
तो ये आपका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी यानी एक्टिनाइट समूह, एक्टिनाइट समूह हो जाएगा, बी राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन कि टेट्रा टेट्रा इथाइल लेड पेट्रोल में मिलाया जाता है, तो ये आपका मिलाया जाता है इसकी एंट इसकी एंटीना किंग रे, रेटिंग को बढ़ाने के लिए, यानी जो बी है यही आपका सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 68, बोला गया कि निम्न में से कौन सा ऐसा पदार्थ है जो ऑक्सीकारक एवं अवकारक दोनों में यानी दोनों का कार्य करता है, दोनों का कार्य करता है, तो ये आपका हो जाएगा H two S, H two S यानी ऑप्शन ए। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि शक्ति का विमीय सूत्र होता है, शक्ति का विमीय सूत्र होता है, तो ये आपका हो जाएगा M L two T three यानी ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार के विषय में निम्न में से कौन सा कथन सही है? तो कौन सा कथन है जो कि आपका सही है? तो आपका इसका प्रारंभ उन्नीस सौ इक्यानवे से इक्यानवे और बानवे के बीच में हुआ है और यह भारत का सर्वोच्च खेल सम्मान है। अब इसका नाम चेंज भी कर दिया गया है, तो आप कमेंट करके बताइएगा कि राजीव गांधी खेल रत्न का नाम चेंज करके अब क्या कर दिया गया है। अगला है my journey पुस्तक किनकी कृति है? My journey पुस्तक, तो ये आपका हो जाएगा doctor A P J Abdul Kalam, doctor A P J Abdul Kalam यानी ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन कि विश्व वानिकी दिवस कब मनाया जाता है? विश्व वानिकी दिवस जो है ये आपका कब मनाया जाता है? तो आप सब लोग याद रखिएगा 21 मार्च को, 21 मार्च को। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर हम देखेंगे 73, बोला गया है कि फाइकस, फाइकस बेंगालेंसिस किस वृक्ष का वैज्ञानिक नाम है? कौन से वृक्ष का वैज्ञानिक नाम है? तो ये आपका हो जाएगा ऑप्शन सी बरगद, बरगद यानी ऑप्शन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 74 कि भारत का राष्ट्रीय चिन्ह सारनाथ स्थित अशोक स्तंभ के शीर्ष की अनुकृति है, यह चिन्ह कब अपनाया गया है? यह चिन्ह जो है कब अपनाया गया है? तो 26 जनवरी 1950 को, 26 जनवरी 1950 को। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि इसरो का अंतरिक्ष अनुप्रयोग केंद्र यानी सैक कहाँ पर है? एस ए सी, तो इसका आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन सी अहमदाबाद में, अहमदाबाद यानी सी राइट आंसर हो जाएगा। भारत के बाहर विश्व का पहला योग विश्वविद्यालय किस देश में स्थापित किया जाएगा? स्थापित किया जाएगा तो ये आपका हो जाएगा option B America, America correct answer आपका यहाँ पे हो जाएगा। इंटरपोल का मुख्यालय कहाँ पर है? देखिए इंटरपोल आप सब लोग याद रखिएगा, इसका जो मुख्यालय होता है इंटरपोल का ये आपका हो जाएगा लियोन, लियोन यानी पेरिस में स्थित है, लियोन यानी पेरिस में। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस ग्रह का परिक्रमण वेग सबसे अधिक है? किस ग्रह का परिक्रमण वेग जो है सबसे अधिक है? तो ये आपका हो जाएगा ऑप्शन डी बुध, बुध यानी ऑप्शन डी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बोला गया है कि सारगेसो सागर किस महासागर का भाग है? तो इसका आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन डी आर्कटिक महासागर का। आर्कटिक महासागर यानी ऑप्शन डी सही आंसर हो जाएगा। तो फ्रेंड्स आप सब लोग का यहीं पर वीडियो समाप्त होता है 79 तक। इसके आगे आपका 21 आपका मैथ का क्वेश्चन है और रीजनिंग का क्वेश्चन है। तो आप सब लोग Pdf Download कर लीजिएगा। Pdf का लिंक जो है आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आराम से Pdf Download कीजिए, रिवीजन करते रहिए। और इसमें आपका जो gk का क्वालिटी दिया गया है बहुत ही अच्छा है, पूरा एग्जाम के पैटर्न पे है। तो मिलते हैं एक नए वीडियो में, आज के लिए इतना ही। जय हिंद, वंदे मातरम।